अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सारे ठीक ठाक होंगे। सो यहाँ पर आप आप देख सकते हैं कि मैं अंडे शंडे गर्म करके लेके आई हूँ। गर्म नहीं <laughs> बॉयल करके लेके आई हूँ। <laughs> सो यहाँ पर व्लॉग बनाने की खुशी में थोड़ा सा आगे पीछे भी हो जाता है, कोई बात नहीं। सो सर्दियाँ हैं, अंडे खाएं, एंजॉय करें और आ, सर्दी से बचें। और <laughs> सॉरी, कट कट जी जनाब, मैं बता रही थी कि अंडे ज़रूर खाएं और सर्दियों से बचें। और यहाँ पर अब मैं आपको बता रही हूँ कि आप जो है कैसे ड्रेसेस सिलाई करवा सकते हैं घर में। तो यहाँ पर आंटी हैं हमारे घर काम करने के लिए आती हैं, तो उनसे मैंने ये ड्रेस सिलाई करवाई है, बहुत मज़े के। और साथ जो है इसका जो नाप था वो भी पड़ा हुआ था और बहुत बहुत अच्छा इन्होंने सिलाई किया है। और वैसे ही काम करने के लिए आती है हमारे घर, लेकिन कपड़े वगैरह भी सिलाई कर लेती हैं। इस वजह से मैंने कहा कि अब लॉकडाउन है तो घर में ही सिलाई करवा लूँ, तो इसलिए मैंने इनसे सिलाई करवाया है। बहुत अच्छा सिलाई किया है। और वैसे अब आप मेरा पूरा व्लॉग देखिएगा, बहुत ज़बरदस्त है, बगैर स्किप किए देखिएगा। यहाँ पर मैं आपको अपनी शनील और velvet जिसको बोलते हैं, तो वो वाली पूरी कलेक्शन दिखाऊंगी, विंटर कलेक्शन, बहुत मज़े की कलेक्शन है। और आपको आइडियाज़ दूंगी कि आपने किस तरीके से ख़ुद घर में बैठ के स्टिच करवाने हैं। सो वीडियो में थोड़े बहुत फ़नी मोमेंट्स हो जाते हैं, सो उसको इग्नोर करें। तो अगर फ़नी मोमेंट्स लाइफ में ना हों तो फिर हमारी लाइफ का वो मज़ा नहीं रहता। तो थोड़ा बहुत बंदा आगे पीछे भी हो जाता है, पटरी से उतर जाता है, लेकिन फिर भी लिमिट में रहना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा बहुत अगर कुछ गुस्ताखी कर दी हो तो उसके लिए माजरत। सो चैनल पर नए आने वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कीजिएगा, और साथ साथ मेरी वीडियोस को शेयर कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो के बारे में अपडेट मिलती रहे कि वीडियो डाल दी गई है। अब आप देखिए, इंजॉय कीजिए। सो ज़रूर देखियो। अब देखिए मेरा व्लॉग। ये आ गया मेरा ड्रेस, मेहरून कलर का, बहुत प्यारा, बहुत डिसेंट कलर है। और जिनकी नई नई शादी हुई हो वो ये वाला कलर कैरी करेंगे तो यकीन जाने बहुत ज़्यादा उन पे सूट करेगा, बहुत प्यारा लगेगा। मेहरून कलर वैसे भी मोस्टली जो ब्राइड्स होती हैं उनका फेवरेट होता है, जो नई नवेली होती हैं, तो ये मेरा भी फेवरेट था। तो मैंने जस्ट इसको एक बार या दो बार पहना है और अब मैंने इस साल इसको निकाला है, बिल्कुल मेरा न्यू न्यू है, क्योंकि मैं चीज़ जो है बहुत, जो मेरे रेडीमेड शादी के बाद वाले कपड़े हैं ना, वो मैंने बहुत कम यूज़ किए हैं, एक एक बार ही पहने और अभी तक मैंने पहने नहीं है क्योंकि कोई और मौका नहीं मिला मुझे उनको दोबारा पहनने का। और साथ साथ मैं मज़ीद भी नए लेती गई हूँ। आपने ये गलती बिल्कुल नहीं करनी, नए नए ज़्यादातर नहीं लेने, क्योंकि आपको पता है फ़ैशन भी ख़त्म हो जाता है। लेकिन ये है कि मेरे ड्रेसेस जो हैं वो मैंने इतने ज़्यादा काम वाले नहीं लिए थे, बहुत कम काम वाले लिए थे। और ये वाला सर्दियों का I think मेरा ये एक वाहिद होगा जो ज़्यादातर जिसके ऊपर काम हुआ हुआ है और बहुत ज़्यादा प्यारा काम हुआ हुआ है। और आप ये देख सकते हैं, ये थोड़ी सी नेट टाइप है, इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है और बहुत ब्यूटीफुल है और गोल्डन कलर की इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी है। और इसके जो फ़र है, फ़र कह रही हूँ, स्टफ़ जो है ये भी velvet का है। और इसके बाद इसका पजामा थोड़ा सा लीलन में है। तो इस पजामा अब आपकी अपनी मर्ज़ी होती है कि आप गोटे वाला लेना चाहती हैं लाइक बनारसी या फिर इस तरीके का जो लीलन का है। तो ये मैं आपको ड्रेस दिखा देती हूँ, ये भी बहुत ब्यूटीफुल है और इसके ऊपर देखिए स्टार्स टाइप की कढ़ाई हुई है, बहुत प्यारी। उसके बाद ये इसके बाजू हैं, तो ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें इसमें क्रॉस टाइप जो है इस पर डिज़ाइनिंग हुई है, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल और मेरा फेवरेट है ये ड्रेस। और मैं अब इसको इसलिए मैंने निकाला क्योंकि हमारी फैमिली में शादी आ रही है, तो बाज़ औक़ात पहन के जाना पड़ता है नए नवेले सूट, नए नकोर सूट, सॉरी नए नवेले नहीं, नए नवेले तो दूल्हा दुल्हन होते हैं। <laughs> तो ये हो गया। इसके बाद इसका ये गला है, ये आप देखें कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल है, बहुत प्यारा, बहुत ज़्यादा। ये नहीं है कि मेरा ड्रेस है इस वजह से तारीफ़ कर रही हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने अक्ल दी हुई है, समझ दी हुई है, तो चूज़ करके जो है मैं ड्रेस लेती हूँ। बहुत प्यारा ड्रेस है। यहाँ से मैं आपको दिखा देती हूँ, अगर आपको ये फुल नज़र आ रहा हो तो एक बार कैमरा पूरी तरीके से मैं इसके ऊपर घुमा देती हूँ, आपको भी अंदाज़ा हो जाएगा। तो ये है इसका। तो इसके बाद ये इसके बाजू हैं, बाजू इसके थोड़ा सा ही मुझे लूज़ था, इस वजह से मैंने इसको थोड़ा इसकी फ़िटिंग की थी ख़ुद ही। तो अल्हम्दुलिल्लाह ख़ुद कर लेती हूँ, इतना इतना तो है कि मैं कर सकती हूँ। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं इस ड्रेस को, माशाल्लाह कहिएगा मेरे ड्रेस को नज़र ना लग जाए, तो जैसे पहले वाले को लग गई थी थोड़ी। तो ये इसकी बैक साइड है, बैक साइड बिल्कुल सिंपल है, तो पाइपिंग हुई हुई है ब्यूटीफुल सी। तो ये हो गया सेकंड ड्रेस मेरा विंटर का। तो एक बार इसका मैं पूरे तरीके से आपको मुआयना करवा देती हूँ। ये होगी इसकी एम्ब्रॉयडरी, ये नेट पर हुआ हुआ है। तो इसके बाद ये नीचे शमीज़ भी अटैच है, I think शमीज़ नहीं है, लेकिन ये velvet थोड़ा सा पतला है, शमीज़ नहीं है सॉरी। तो ये नेट आगे लगाई हुई है, तो मशीन के ज़रिए इसको स्टिच किया हुआ है। तो प्यारी सी है, नग लगे हुए हैं। और यहाँ लेकिन ये है कि बाजुओं पर नहीं लगे हुए, बाजुओं पर अगर वो लगाना चाहते तो लगा सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं लगाए। ऐसी बात नहीं है कि लगे हुए हो, होते और गिर गए, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप देख सकते हैं बॉर्डर पर लगे हुए हैं, अगर यहाँ से गिरते तो फिर वो निशान पड़ जाता। यहाँ से गिरा है एक दो, तो इस वजह से ये देखें अब आप निशान पड़ गया है, तो समझ आ जाती है सामने से कि नहीं लगे हुए थे। सो ये था मेरा सेकंड वाला ड्रेस। इसकी शलवार जो है वो मैं आपको दिखा देती हूँ, वो बिल्कुल सिंपल है जी। ये थी इसकी शलवार और इसका ये दुपट्टा था, बिल्कुल सिंपल दुपट्टा। और शलवार में थोड़ा सा पैच लगा हुआ है, ब्यूटीफुल सा ब्राउन कलर की कढ़ाई है इस पर, सेम एज जैसा कि पैच पे है बॉर्डर वाले पे, बहुत ब्यूटीफुल है। तो ये हो गया, ये मैंने निकाल के रखा हुआ है, तो अब मैं ये पहनूंगी इंशाल्लाह।
जब हमारी फैमिली में शादी स्टार्ट होगी, कुछ दिन पहले आपको पता है पाकिस्तान में शादियों पर जाना पड़ता है, ढोलकी वगैरह होती है और मायूं मेहंदी जो इस तरीके के फ़ंक्शंस होते हैं तो इन फ़ंक्शंस पर फिर इस तरह के ड्रेसेस ज़रूर कैरी करने चाहिए जो कि शादीशुदा हैं। ये वाला ड्रेस वैसे मैं आप सब जो शादीशुदा हैं उनके लिए मैंने ये वाला कलर दिखाया है, उनको बहुत ज़्यादा सूट करता है। तो जो गैर शादीशुदा हैं अगर उनकी अपनी मर्ज़ी है वो चूज़ करना चाहें तो कर सकती हैं, ऐसा कोई मसला नहीं है। हर बंदे की अपनी पसंद होती है, लेकिन मेरे ख़्याल से जो है ये ये वाला जो है मैरिड लड़कियों पे ज़्यादा सूट करता है। तो अब नेक्स्ट मैं आपको दिखाती हूँ। सो गाइज़ ये वाला जो सूट है ये मैं आपको अभी मैंने दिखाया भी था कि मैं स्टिच करवा रही थी आंटी से, जो कि हमारे घर काम करने के लिए आती हैं, तो वो स्टिच भी कर सकती हैं। तो ये सिंपल सा ड्रेस था, इस वजह से मैंने उनसे स्टिच करवा लिया और इस पर मैंने ज़्यादा लेस वगैरह नहीं लगवाई, लेकिन मेरा दिल कर रहा है कि अब मैं इस पर भी लेस बॉर्डर पर करवा लूँ, लेकिन वो बाद की बात है। तो पहले मैं आपको इसका कलर जो है आपको पता है बहुत मज़े का कलर है और इस कलर का मुझे नाम नहीं आ रहा आप देखा, लेकिन बहुत प्यारा कलर है। और इसके बाद मैंने इस पर लेस जो लगवाई है वो मैंने इसके बाजुओं पर लगाई है, ये आप देख सकते हैं, ये हैं इसके बाजू, बहुत ब्यूटीफुल। अब आप देख सकते हैं, खुद ही अंदाज़ा कर सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। आप चाहें तो पतली वाली लेस जो गोल्डन कलर की मिलती है वो भी आप लगा सकते हैं, ऐसे एक स्टेप वाली जो होती है वो आप फुल बाजू पर भी लगा सकते हैं। तो ये आइडिया आपके लिए अच्छा हो गया है, बहुत प्यारा हो गया। और ये वाला कलर वैसे मुझे अच्छा लग रहा था, आजकल आपको पता है इस तरीके का कलर इन हुआ हुआ है। तो बिल्कुल सस्ते से मैंने कपड़े लिए हैं, महंगे नहीं लिए ये वाले। तो जो रेडीमेड वाला था वो थोड़ा एक्सपेंसिव था, ये जो बाकी अनस्टिच फॉर्म में थे जो मैंने खुद स्टिच करवाए हैं ये थोड़े सस्ते हैं, इनको हम महंगा नहीं कह सकते, लेकिन ये इजीली आप अफोर्ड कर सकते हैं अगर आप एक लाइक मिडिल क्लास क्लास घराने से ताल्लुक़ रखते हैं तो अल्लाह के करम से आप ये भी अफोर्ड कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला सब का जो है मैं कह रही हूँ कि ख्वाहिशें पूरी करे जो उनकी जायज़ हाजात हैं, तो किसी को अल्लाह ताला मोहताज ना करे किसी दूसरे का, सबसे बड़ी बात ये। तो स्टिचिंग लड़कियों को ख़ुद भी आनी चाहिए अच्छे तरीके से, जब वो स्टिच कर सकती हूँ तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि उनको कोई भी तंगी आ सकती है। जैसा कि स्टिच आजकल आपको पता है कि दर्जियों के भी नखरे हो गए हैं, इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव दर्जी हैं कि मुश्किल हो जाती है। तो सूट मैंने उनसे स्टिच करवाया था, आप देख सकते हैं, तो घर की बात थी, तो इस वजह से मुझे रीज़नेबल प्राइस में स्टिचिंग भी हो गई है मेरी और मेरी सर्दियाँ भी गुजर जाएंगी। I hope कि आपको ये वाला ड्रेस अच्छा लगा होगा। अब इसका मैं आपको एक अच्छे तरीके से मैं आपको इसकी शक्ल दिखा देती हूँ। ये देखें, इसका गोल गला है बिल्कुल सिंपल सा, और ये इसके बाजू हैं, और ये सेकंड वाला बाजू करीब से मैंने आपको दिखा दिया, बिल्कुल न्यू है। और इसके साथ दुपट्टा जो है मेरा मन कर रहा है, दिल कर रहा है गोल्डन कलर का हो, और वो बहुत प्यारा लगेगा क्योंकि लेस के साथ एक तो वो मैच हो जाएगा, दूसरा ये कि फ़ैशन का फ़ैशन और अच्छे तरीके से काम भी बन जाएगा। तो ये भी मायूं वगैरह या कुछ सर्दी है, आपको पता है आज़ाद कश्मीर में तो इस वजह से आपको पता है कि सर्दियों में इस टाइप के ड्रेसेस बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो लशपश भी हो गया, मेरा सूट बिल्कुल सिंपल था। I hope कि आपको आइडिया मिल गया होगा। तो ये अभी मैंने धागे नहीं काटे, इसको ओवरलॉक भी करवाना है, लेकिन एज़ यूजुअल लॉकडाउन एक आम सी बात हो गई है। पहले हम इस टर्म को जानते नहीं थे लॉकडाउन होता क्या है तो अब लॉकडाउन अगेन हो गया है आज़ाद कश्मीर में तो इस वजह से इसको मैं ओवरलॉक नहीं करवा सकी और इसकी अभी शलवार स्टिच होने के लिए रहती है गाइस तो वो बाद में अब करवा लूँगी इंशाल्लाह जल्द। तो फिर इसके बाद अब शादी फैमिली में आने वाली है तो उसका भी व्लॉग मैं आपको दूँगी इंशाल्लाह। सो अब मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और मेरे व्लॉग को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। स्टे ट्यून एंड अल्लाह हाफिज़। सो गाइज़ यहाँ पर मैं अब आपको दिखाने जा रही हूँ अपनी विंटर कलेक्शन जो कि valvet की है। आपको पता है कि valvet सर्दियों का बहुत ही मज़ेदार ड्रेस होता है, बहुत ही ज़बरदस्त होता है, लेकिन इसका एक मसला ये है कि आप इसके ऊपर स्वेटर बिल्कुल भी नहीं पहन सकते। जो पहनने वाले होते हैं वो तो कहीं पर भी पहन सकते हैं, ये तो आपको पता है। तो मैं कोशिश तो करती हूँ इसके ऊपर पहनूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा उलझन लगती है, लाइक अलहत जिसको बोलते हैं वो होती है। तो कोई बात नहीं, लेकिन valvet जिसका फेवरेट हो वो पहन ही लेता है किसी तरह, या फिर वो दोशाला टाइप और लेता है, बहुत ज़बरदस्त होता है। तो यहाँ पर मैं आपको जो ड्रेसेस दिखाने जा रही हूँ उनमें से दो मैंने खुद स्टिच करवाए हुए हैं, एक लास्ट ईयर का है, दूसरा भी महरून वाला भी लास्ट ईयर का है, लेकिन ये जो एक पैरेटिश और थोड़ा सा इसको आप कह सकते हैं ग्रेप्स टाइप का कलर है, डार्क कलर है, बहुत ज़बरदस्त। ये वाला कलर जो है ये मैंने ख़ुद जो है स्टिच करवाया है, बहुत अच्छा और रीज़नेबल प्राइस में आप इसको स्टिच करवा सकते हैं। सो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ जो कि मैंने स्टिच करवाया है लास्ट ईयर। तो ये अभी मैंने निकाला था, ये आप देख सकते हैं ब्लू कलर का है shaneel, इसको shaneel भी बोलते हैं और valvet भी बोलते हैं। ये देखें आप, यहाँ पर मैंने इसके लेस लगवाई है थ्री स्टेप में, बहुत प्यारी, बहुत ज़्यादा। तो ये देखिए, अब ऐसे लग ही नहीं रहा कि ये unstitch फॉर्म में था, तो ख़ुद ही स्टिच करवाया है। उसके साथ ये वाला ट्राउज़र है, गला बिल्कुल सिंपल है, तो उसका दिखाने की मेरे ख्याल में ज़रूरत नहीं है। तो ये वाले इसके बाजू हैं, थोड़े से तंग रखवाए हैं क्योंकि valvet के ऊपर स्वेटर कैरी करना मुश्किल होता है, तो इस वजह से ये देखें बहुत प्यारे हैं। इसमें लेस मेरे पास I think थोड़ी कम पड़ गई थी और दोबारा मैं गई नहीं लेने के लिए, इस वजह से मैंने दो स्टेप्स रखवाए थे, लेकिन बहुत प्यारे लग रहे हैं। तो ये मैं आपको ऐसे करके दिखा देती हूँ ताकि आपको भी पता चल जाए कि कैसे स्टिच्ड हुआ है। तो इसकी पूरी फॉर्म भी और मैं थंबनेल पर भी लगा दूँगी, आपको पता चल जाएगा कि कैसे आपकी बहन ने ये स्टिच करवाया है और आपके लिए आइडियाज़ लेके आई हुई है। तो इस तरीके से आप स्टिच करवा के फ़ैशन का फ़ैशन निकाल सकते हैं और सस्ते में आप अपना ड्रेस भी सिलाई करवा सकते हैं। सो ये है इसकी फॉर्म, आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत प्यारा, बहुत ही वेल ऑर्गेनाइज्ड और डिसेंट सा है। कोई इसमें बेहयाई का आंसर नहीं है, बहुत खूबसूरत है। और शनील तो वैसे भी फेवरेट होता है मोस्टली लोगों का, तो मुझे तो बहुत पसंद है, इसलिए मैंने इसको जो है स्टिच करवाया है। तो यहाँ पर इसको हैंग मैंने किया हुआ है, लेकिन चलें ये थोड़ा सा इसका गला मुझसे I think थोड़ा सा इसमें जो क्या कहते हैं वो आ गई है, थोड़ा सा उसको क्या बोलते हैं आप लोग, जो बूट टाइप जो होता है वो आ गया, इसका धागा थोड़ा सा वो हो गया है, वो भी प्रेस करने की वजह से I think हुआ है, लेकिन फिर भी इसके ऊपर स्कार्फ होता है, कोई नहीं पता चलता। बहुत अच्छा है। वैसे ज़्यादातर लोग इसको प्रेस नहीं करते, क्यों? क्योंकि आपको पता है ये इस फॉर्म में भी हो ना, इस फॉर्म में तो लोग इसको पहन लेते हैं बहुत ही ईजीली, क्योंकि ये कभी भी ख़राब नहीं होती इसकी जो हालत है। तो ये मेरी काम वाली आंटी ने की है इसको प्रेस, तो शायद इस वजह से थोड़ा बहुत ख़राब हो गया है। सो नेक्स्ट ड्रेस आपको दिखाती हूँ।